पूरा गाँव को पता है कि उसने लड़की के साथ रेप किया है और अभी तक बाबूजी को नहीं पता है कि रेप किया है कि नहीं किया है। इन लोगों का भी सामाजिक बहिष्कार होना चाहिए।
रेप नहीं हुआ है खून नहीं हुआ है हम नहीं जानते हैं। उस सब के मेरा गार्जियन हमारा घर में नहीं है।
बेटी के साथ ऐसा हुआ होता तब क्या करते आप?
फिर उसको तो काट देना चाहिए।
काट देना चाहिए ना?
जी।
तो आपके बेटा को भी काट देना चाहिए।
ठीक।
औरत हो के औरत का दर्द समझिए। आपके साथ अगर कुछ गलत हुआ रहता, आपकी बेटी के साथ कुछ गलत हुआ रहता तब क्या होता? तब क्या करती?
पागल था तो अपने माँ के साथ क्यों नहीं किया, अपने चाची के साथ क्यों नहीं किया, अपने बहन के साथ क्यों नहीं किया, अपने समाज के साथ क्यों नहीं किया आज तक बलात्कार?
हाँ।
आज तक इस तरह का घटना क्यों नहीं किया?
हाँ।
आज जब कोई पकड़ा जाता है, जब सिद्ध हो जाता है आरोप, तो कहता है पागल है।
तीन को बेटा है, तीन को बेटा का उम्र भूल गई हैं आप। बेटा बलात्कार करता है तो उम्र भूल जाती हैं, कहीं नहीं तो कहीं गलत है।
रहे हैं सर जो हमको डांटते हैं आप हम किए हैं।
हाँ हाँ, कौन किया, कौन किया?
अरे वो बदमाश पागल था इसलिए थोड़ा सा कर दिया नहीं तो पूरा गांव में पूछिए तो इतना दिन हो गया है।
थोड़ा सा किया है, थोड़ा सा किया, वही थोड़ा सा सुनिए, वही थोड़ा सा काम जो है, उसकी भी बेटी है ना एक, उसकी बेटी के साथ कोई करेगा तो आप क्या करेंगे?
आप जो भी किया जो भी किया है।
बलात्कार किया कि नहीं किया है?
सर।
किया है सर।
बलात्कार किया कि नहीं किया?
किया है।
बलात्कार किया कि नहीं?
किया है।
बलात्कार किया कि नहीं उसने?
किया है सर।
बलात्कार किया कि नहीं?
किया है सर।
बलात्कार किया है आपका बेटा।
ठीक है सर हम मान गए कि बलात्कार किया है। तो उसको।
मान कैसे गए किया है। क्या नाम हुआ आपका?
गुलाबशाह खातून।
अच्छा, मोहम्मद सहरुद्दीन नाम का एक आदमी जो है यहीं पे रहता है, उसने एक छोटी बच्ची के साथ बलात्कार किया है, पता है आपको?
पता है लेकिन वो पहले से भी तो पागल था वो तो ऐसे हम लोग उतना नहीं जाने हम लोग घर में नहीं थे तो।
मतलब पागल था वो, मतलब पहले से, पहले से पागल था।
पहले से
और उसका शादी हो गया है।
हाँ शादी हुआ।
कितने साल का बच्चा है उसको?
नौ महीना का बच्चा है।
नौ महीना का बच्चा है। और वो आपका क्या लगता है?
भतीजा।
भतीजा लगता है। जो रेप किया वो आपका भतीजा लगता है।
हाँ। भतीजा लगता है।
और रेप जो किया है वो इनका भतीजा लगता है और वो पागल था पहले से, जैसा कि ये कह रही हैं, और पागल आदमी जाकर रेप करता है। जरा सोचिए, अगर वही काम जो है पागलपंती में जो है इनके परिवार वालों के साथ किया होता तो जरा सोचिए ये क्या सोचती, किस प्रकार से सजा देना चाहिए उसको।
उसको हम नहीं जानेंगे हम।
नहीं जानेंगे क्योंकि इनका वो भतीजा था जिसने रेप किया है। आ, क्या नाम हुआ आपका?
गुलाबसा परवीन।
अच्छा, ये बताइए कि मोहम्मद सहारुद्दीन ने एक बच्ची के साथ रेप किया है, पता है आपको?
हम्म।
अच्छा, उसको कैसा सजा दिया जाना चाहिए?
अब आप लोग जैसा सजा दीजिए वो गलती किया है तो वो तो पागल था पहले ही से।
पहले से पागल था, तो पागल का शादी आप लोगों ने क्यों कर दिया है?
हाँ पागल था। पागल था कांके में तीन महीना रहा था।
हाँ
हाँ उसके बाद ठीक हो गया था इसीलिए शादी ब्याह कर दिया सुधरेगा कह के।
हाँ।
तो फिर इधर फिर पागल हो
अच्छा, पागलपंती में अगर वो आपके परिवार वालों के साथ गलत किया होता तो?
तो अब नहीं किया है हम लोग साथ, अब करता तो
दूसरे किसी के साथ किया है तो ठीक है, पागल है, और अपने परिवार वालों के साथ किया तो उसको सजा दी।
पागल है तो नहीं बोल रहे हैं उसको, आप लोग जो सज़ा बनता है वो सज़ा दीजिए, हम थोड़ी कुछ बोल रहे हैं।
उसका घर किधर है?
यही जगह है पास में।
अच्छा, घर में कौन कौन रहता है?
उसका घर में भाई है, माँ है, बाप, चाची।
हाँ। अच्छा, आप कौन लगती हैं उसका? आप चाची लगती हैं। चलिए ठीक है, पच्चीस साल का है वो और इधर बगल में ही उसका घर है। जानने का प्रयास करेंगे कि आखिर जो है कौन सा घर है उसका, कौन सा घर है बाबू, कौन सा है, ये वाला कि वो वाला, आगे वाला? अच्छा, यहाँ पे भी एक व्यक्ति है, उसी का दुकान है क्या? आ, इधर आ जाइए। क्या नाम हुआ आपका?
मेरा नाम शमशेर अंसारी हुआ।
अच्छा, शमशेर अंसारी जी, ये बताइए कि एक मोहम्मद सहरुद्दीन नाम का व्यक्ति इधर बगल में रहता है, उसने एक चौदह साल की लड़की के साथ रेप किया है, पता है आपको? अच्छा, उस आदमी को क्या सजा दिया जाना चाहिए?
देखिए उस दिन हम तो नहीं थे मतलब
मतलब कि नहीं, रेप किया है ये बात पता है कि नहीं है?
देखिए सर ये मामला तो मान के चलिए थाना में मतलब
रेप किया है कि नहीं है ये बात पता है कि नहीं है?
ये हमको पता नहीं है।
नहीं पता है। अच्छा, रेप किया है उसने, उसको क्या सजा दिया जाना चाहिए?
अब देखिए गलत किया है तो उसका कानूनी तौर से जो भी सज़ा मिले।
काहे डर रहे हैं? क्योंकि वो मुसलमान है, आप मुसलमान हैं, इसलिए नहीं ना डर रहे हैं।
नहीं सर।
मत डरिए, अपराधी का कोई भी धर्म नहीं होता है। अगर उसने रेप किया है तो उसे फांसी की सजा होनी चाहिए, सही है कि नहीं है? कौन सा घर है उसका?
देखिए आगे है।
आगे है, कौन सा? आइए थोड़ा सा बता दीजिए हमको।
बैठे हैं।
ये है, ये घर है उसका, आ, और मोहम्मद सहारुद्दीन इसी घर में रहता था। इसी घर, यही घर है मोहम्मद सहारुद्दीन का। कौन सा? ये वाला। ये अभी मोहम्मद सहारुद्दीन जिसने बलात्कार किया है उसके घर पे हैं हम लोग, और इसने चौदह साल की लड़की के साथ जो है रेप किया था। अभी देखिए इसके घर में कोई नहीं है। शायद से जैसे इन लोगों को पता चला ये लोग जो है घर छोड़ के भाग गए हैं। देख सकते हैं अभी सभी, सभी लोग घर छोड़ के भाग गए हैं। अभी ताला भी नहीं लगा है, ये देखिए ताला भी नहीं लगा है, चाबी इसी में छोड़ के भाग गए हैं। और इसी घर में जो है वो 25 साल का बलात्कारी रहता था, जिसका एक ऑलरेडी बेटी है, जिसका शादी हो चुका है, और वो जाके जो है 14 साल की एक आदिवासी लड़की के साथ रेप करता है। जरा सोचिए, इस गांव में सिर्फ और सिर्फ 10 घर मुसलमानों का है, सिर्फ 10 घर, और 500 घर आदिवासी लोगों का है। उसके बावजूद भी उसे डर नहीं लगता है और आदिवासी एक लड़की के घर में घुस के जो है उसके साथ बलात्कार करता है। धर्म की बात नहीं होनी चाहिए, लेकिन इस प्रकार के घटना को अंजाम देने वाले के खिलाफ भी फतवा जारी होना चाहिए। अगर वो हिंदू होता तो भी उसका विरोध होता, अगर वो मुसलमान है तो भी उसका विरोध है, अगर वो, वो सिख है, ईसाई है या दूसरे धर्म का है, अगर उसने किसी भी लड़की के साथ बलात्कार किया है, नाबालिग लड़की के साथ जिसका शादी हो गया है, तो भी उसका विरोध होना चाहिए। मोहम्मद सहारुद्दीन का ये घर है और अभी इसके घर के सभी लोग जो है घर छोड़ के भाग गए हैं। यही घर है ना?
हाँ।
अभी इसके घर पे कोई नहीं है।
कोई नहीं है।
देख रहे हैं कहाँ चले गए हैं? कहाँ पे?
वहाँ पर ही है दुकान पर।
अच्छा चलिए अब मिलते हैं देखते हैं। कहाँ?
उनका दादी यहाँ पर है।
अच्छा उसके पापा किधर है?
पापा नीचे होगा शायद दुकान में।
किधर है दुकान?
वो तो सामने झोपड़ी है।
कौन सा?
वो छोटा सा झोपड़ी।
प्लास्टिक का झोपड़ी।
जी।
क्या था?
पागल है, हम लोग नहीं जानते हैं, पागल है।
पागल है।
हाँ।
तो पागल को रेप करने के लिए छोड़ दिया जाए, खुला छोड़ दिया जाए।
रेप नहीं हुआ है, खून नहीं हुआ है, हम नहीं जानते हैं। उस सब के मेरा गार्जियन हमारा घर में नहीं है।
हाँ आप नहीं जानती हैं।
नहीं नहीं जानते हैं सर।
सिर्फ़ इतना जानती हैं कि वो पागल है। ये कुछ नहीं जानती हैं, सिर्फ़ इतना जानती हैं कि वो आदमी जो है पागल है और पागल को जो है रेप करे, मर्डर करे, सारा छूट है। कहीं नहीं तो कहीं गलत है और ये दादी है उसकी। अभी उसका दुकान किधर है? कौन सा दुकान है? ये दुकान है, ये ये वाला। अच्छा यहाँ पे चलेंगे और वो वो, वो कौन है जो बैठी है? जो बलात्कारी है उसकी माँ है। चलिए इनकी कोई गलती नहीं है, लेकिन सवाल तो इनसे हम लोग करेंगे। पच्चीस साल का वो है और उसने जो है एक चौदह साल की लड़की के साथ रेप किया है। आ, क्या नाम हुआ आपका?
रेशमा खातून
अच्छा आपका बेटा का क्या नाम है?
सहरुद्दीन अंसारी।
सहरुद्दीन अंसारी। ये आप ही का दुकान है?
हाँ हमरा के दुकान।
अच्छा आपका बेटा ने एक आदिवासी लड़की के साथ रेप किया है, पता है?
पता तो है हम लोग नहीं थे कोई।
नहीं थे।
अब का किया नहीं
अच्छा आपका बेटा का उम्र कितना है?
हमको नहीं है पता।
आपके बेटा का उम्र आपको नहीं पता है?
हाँ तो नहीं है पता हम लोग लिख के नहीं न रखे हैं। अब कुछ का देखेंगे तब ना।
हाँ। कै गो बेटा है आपका?
तीन गो।
तीन गो बेटा है। तीन गो बेटा का उम्र भूल गई हैं आप। बेटा बलात्कार करता है तो उम्र भूल जाती हैं, कहीं नहीं तो कहीं गलत है। आपकी बेटी के साथ, आपके घर परिवार वालों के साथ अगर कोई दूसरा बलात्कार करता तो आपको कैसा लगता?
का कैसे लगता कैसे नहीं लगता है।
हाँ,
तब उम्र को पता नहीं है तो का बोल दें हम अंधुआरी बता दें।
उम्र का पता नहीं है। अच्छा आपके बेटे का शादी हुआ है कि नहीं हुआ है?
हुआ है।
हुआ है। उसको बच्चा है कि नहीं है?
बच्चा है कि?
बच्चा है। उसका शादी हो गया है, उसको बच्चा है, उसके बावजूद भी जाके जो है वो एक आदिवासी लड़की जो चौदह साल से कम उम्र की है उसके साथ रेप का घटना कैसे अंजाम दे दिया?
अब वो हम लोग नहीं थे तो अब कैसे हुआ नहीं हुआ उसको हम
आप कहाँ थी उस दिन? आप कहाँ थी उस दिन? किधर? किधर है पापा उसके? किधर किधर है? ये हैं, ये हैं, आप है। क्या नाम हुआ आपका चाचा?
रबुल अंसारी।
अच्छा आपका बेटा ने एक लड़की के साथ रेप किया है, पता है?
किया था कि नहीं किया था, हम तो शीशे में थे।
सामाजिक बहिष्कार होना चाहिए और ऐसे लोगों का भी सामाजिक बहिष्कार होना चाहिए। पूरा गांव को पता है कि उसने लड़की के साथ रेप किया है, पुलिस ने उसको पकड़ा है और पकड़ के जेल में डाल दिया है और अभी तक बाबूजी को नहीं पता है कि रेप किया है कि नहीं किया है।
इन लोगों का भी सामाजिक बहिष्कार होना चाहिए, तब जाके इन लोगों को अकल ठिकाने आएगा। अगर उसने रेप किया है, कम से कम ये कह सकते हैं ना कि उसको सजा होना चाहिए। आपका बेटा क्या करता था?
वो तो ऐसा ही माने रांची काम उम करने जाता था।
हाँ। अच्छा उसने सही काम किया है कि गलत काम किया है?
काम करके आता था। देखिए भैया वो तो अब जब आदमी चार को बोल रहा है तो गलती किया होगा। लेकिन हम
हाँ गलत है किया होगा, गलत किया नहीं है।
वो तो हम नहीं ना थे।
हाँ।
हम नहीं ना थे।
आपकी बेटी के साथ ऐसा हुआ होता तब क्या करते आप?
फिर उसको तो काट देना चाहिए।
काट देना चाहिए ना।
जी।
तो आपके बेटा को भी काट देना चाहिए।
ठीक उसमें आप लोग का जो इच्छा है माने आप क्या करें लेकिन उसका दिमाग सर खराब है उसी का।
हम लोगों का इच्छा कैसे? आपका हाँ। किसका दिमाग? तो जब पागल था वो तो उसका शादी क्यों आपने कर दिया?
कि शादी किए हैं।
हाँ।
शादी नहीं किए है तो बच्चा कैसे?
शादी किए हैं दो गो बच्चा है एगो डेट किया एगो बच्चा है।
तो वही मैं बोल रहा हूं कि जब उसका दिमाग खराब है, जब वो पागल है, तो शादी क्यों कर दिया?
सुनिए ना सर बोलने दीजिए एक लगा ना जी।
हाँ।
बोलने दीजिएगा तब ना सर। कहने का मतलब वो जब गया
क्या बोल रहे हैं?
अच्छा था तो कर दिए।
कितना साल पहले अच्छा था?
कितना साल पहले दो
ये दो तीन साल के पहले।
ये देखिए, बलात्कारी का समर्थन में ये लोग उतरे हैं, देख सकते हैं।
तीन साल।
जरा सोचिए, कम से कम समर्थन, कम से कम उस बलात्कारी का विरोध नहीं कर सकते तो समर्थन भी तो कम से कम ये लोग ना करें।
सुनिए ना समर्थने के लिए हम है सर। हाँ। लेकिन कहने का मतलब उसको जब कांके ले गए कांके से लाए फिर गांव में था उसके बाद घूम रहा है फिर कांके ले गए उसके पास हमारे पास कागज उगज सब है सब है उसका कांके का। माने ठीक किया उसके बाद वहाँ से लाए।
हाँ।
तले फिर रहने लगा उसके बाद इधर उधर जाता था सर जवान लड़का है आप मान लीजिए आप ही का लड़का रहेगा आप क्या कीजिएगा?
क्या करें? हम तो काट देंगे, हम काट देंगे उसको।
माने कहीं घूमने फिरने सुनिए ना सर घूमने फिरने जाता है।
हाँ।
आप कभी कहीं इधर उधर नशा पी लेता है।
ये बलात्कारी के पिता हैं, जरा सोचिए, और बलात्कारी का समर्थन कर रहे हैं। हमें उम्मीद था कि कम से कम ये अपने बेटे का विरोध करेंगे, लेकिन विरोध के जगह पे ये समर्थन कर रहे हैं।
हम समर्थन नहीं कर रहे हैं।
आपकी बेटी के साथ अगर कोई आदिवासी लड़का जो है इस प्रकार का घटना को अंजाम दिया होता, क्या करते आप?
फिर बोल रहे हैं। सुनिए ना सर उसको तो जो सजा देना था वो तो दे दिया नहीं चलान चलान तो कर दिए।
हम वो जो पूछ रहे हैं वो कहाँ सजा मिला है? कुछ सजा नहीं मिला, सजा तो अब मिलेगा ना। अगर आपकी बेटी के साथ कोई आदिवासी, इस इस गांव में जो है कितना घर है मुसलमानों का?
हम लोग दस पंद्रह घर हैं।
सिर्फ दस दस घर है। आदिवासी लोगों का कितना घर है?
इसमें होगा चार पाँच सौ।
500 घर है आदिवासी का, उसके बावजूद और 10 घर मुसलमान का है, उसके बावजूद भी आप लोग आदिवासी लड़की के घर में घुस के रेप करते हैं, ये सही है क्या?
हम कर रहे हैं सर जो हमको डांटते हैं आप हम किए हैं।
हाँ हाँ, कौन किया? कौन किया?
अरे वो बदमाश पागल था इसलिए थोड़ा सा कर दिया नहीं तो पूरा गांव में पूछिए तो इतना दिन हो गया है।
थोड़ा सा किया है, थोड़ा सा किया, वही थोड़ा सा, सुनिए, वही थोड़ा सा काम जो है, उसकी भी बेटी है ना एक, उसकी बेटी के साथ कोई करेगा तो आप क्या करेंगे?
आप जो भी किया जो भी किया है। फिर बोल रहे हैं सर उसको हम बोल रहे थे वो पागल है उसको सजा देना चाहिए वो तो जेल गया।
हम जो पूछ रहे हैं वो बताइए, वही थोड़ा सा काम जो है, हाँ, वही वही थोड़ा सा काम जो है, हाँ, ऐसे ऐसे लोगों का सामाजिक बहिष्कार होना चाहिए।
आप जो देना है आप लोग वो कर दीजिए। सुनिए ना सर आपको जो इच्छा है वहाँ दिला दीजिए।
इनका दुकान चलता है, इनके दुकान से सभी लोग, यहीं के लोग सामान खरीदते हैं, यहीं के लोग सामान खरीदते हैं, और इनका बेटा जो है दुकान चलाता है, ये दुकान चलाते हैं, और ये लोग जो है दूसरे किसी के घर में घुस के जो है आदिवासी लड़की के साथ बलात्कार करते हैं।
जी। बलात्कार नहीं किए हैं सर आप जो है ना इतना डांट के कर हम बलात्कार नहीं किए हैं उसका दिमाग खराब है पूरा बस्ती से पूछिएगा।
हाँ। हाँ।
तो आप क्या करेंगे सर?
बलात्कार किया कि नहीं किया है?
किया है सर।
बलात्कार किया कि नहीं किया?
किया है।
बलात्कार किया कि नहीं?
किया है।
बलात्कार किया कि नहीं उसने?
किया है सर।
बलात्कार किया कि नहीं?
किया है सर।
बलात्कार किया है आपका बेटा।
ठीक है सर, हम मान गए कि बलात्कार किया है। तो उसको ठीक है तो ठीक उसको जो आपका मर्ज़ी है वो कर दीजिए।
मान कैसे गए? किया है, माना कि नहीं? किया है, मानना पड़ेगा। बलात्कारी के पिता देखिए कैसे अपने बेटा का समर्थन कर रहे हैं। देखिए उसको पागल कह रहे हैं।
तो पागल है तो पागल नहीं
कैसे पागल है? कैसे?
पागल है।
अच्छा पागल है तो उसको दिमाग में इतना ये था कि लड़की के साथ जाकर रेप करना है। वो दिमाग वो दिमाग काम करता है।
अभी तो नहीं निकाल सकते हैं।
क्या?
हम क्या किया नहीं किया उसको नहीं है मालूम। हम लोग
हाँ उसको नहीं मालूम है। तो वो अपने घर परिवार में काहे नहीं रेप किया? काहे दूसरे किसी के घर में घुस के रेप किया?
अब किया कि नहीं किया तो हम लोग कैसे जानेंगे?
किसी को पूछना हो।
देखते हैं और अथी करता तब ना हम लोग जान।
ये माँ है जो बलात्कारी का समर्थन कर रही है, जरा सोचिए।
बलात्कारी के समर्थन कैसे न करेंगे तो?
हाँ
नहीं हम लोग नहीं देखे हैं।
हाँ। औरत हो के औरत का दर्द समझिए।
हम लोग
आपके साथ अगर कुछ गलत हुआ रहता, आपकी बेटी के साथ कुछ गलत हुआ रहता तब क्या होता? तब क्या करती? आपकी बेटी आपकी बेटी के साथ कोई गलत किया होता तब क्या होता?
होता से होता। तो जैसे है आप कर रहे हैं वैसे ही होता।
वैसे ही होता।
हाँ?
देखिए भैया, वो अगर पागल था तो अपने माँ के साथ क्यों नहीं किया, अपने चाची के साथ क्यों नहीं किया, अपने बहन के साथ क्यों नहीं किया, अपने समाज के साथ क्यों नहीं किया आज तक बलात्कार?
हाँ।
आज तक इस तरह का घटना क्यों नहीं किया? आज जब कोई पकड़ा जाता है, जब सिद्ध हो जाता है आरोप, तो कहता है पागल है। पागल नहीं, उसको जो है पहले तो यहाँ का लोगों को सरेआम काट देना चाहिए। यदि वो चला गया संरक्षण में, पुलिस का संरक्षण में, सरकार का संरक्षण में, उसको जेल भेज दिया गया जल्दी जल्दी बचाने के लिए। और अब ये ड्रामा चल रहा है कि पागल का सर्टिफिकेट लेके देंगे और उसका बेल कर लिया जाएगा। तो ये ध्यान रखे कि लोग यहाँ के समाज, यहाँ के लोग और सारे लोग मिल के जिस दिन वो बाहर आ जाएगा उस दिन हम लोग काट देंगे, उस दिन समाज के लोग काट देंगे। काटेंगे ना भैया, काटेंगे ना आप लोग? अगर वो जेल से आ गया वापस तो आप लोग काटेंगे ना? एकदम काटेंगे। अगर पागल है तो पागल को रहने का अधिकार नहीं है। अगर वो अपनी माँ का रेप किया होता, अपनी चाची का बहन रेप किया होता, अपनी बहन का रेप किया होता, तब हम मान लेते कि वो पागल है। इसलिए।
क्या नाम हुआ आपका?
मेरा नाम मकबूल अंसारी है।
अच्छा एक आ, आ, लड़के ने जो है एक लड़की के साथ बलात्कार किया है, पता है?
पता तो है।
पच्चीस साल का वो लड़का है, उसका शादी हो गया है।
शादी तो हुआ है।
क्यों बलात्कार किया वो?
अब देखिए सर, इसमें तो हम नहीं बता सकते हैं, हमको तो कल पद, कल
अच्छा क्या क्या होना चाहिए उसके साथ?
उसका साथ में तो खैर गलत तो उसने किया है, नहीं किया है।
कौन सा सजा दिया जाना चाहिए?
अब उसमें तो खैर सज़ा तो होना ही चाहिए, नहीं होगा।
कौन सा सजा दिया जाना चाहिए बलात्कारी को?
कौन सा सज़ा? सज़ा का मतलब कौन कौन सा सज़ा होना चाहिए?
अब आप ही बताइए ना। अगर आपकी बेटी के साथ उसने बलात्कार किया होता तो कौन सा सजा आप अ, अ, मांगते?
अब जैसा भी, अब इसमें तो हम नहीं बता सकते, आप उम्र कैद का सज़ा कर रहे हैं कि आप क्या सज़ा कर रहे हैं, आप वही बता सकते हैं या आप ही
फांसी की सजा होनी चाहिए, फांसी की सजा। अगर आपकी भी बेटी के साथ कोई बलात्कार करता ना तो हम लोग फांसी की सजा का ही मांग करते।
नहीं, कैसे नहीं, ज़रूर बात है।
जरा सोचिए, ये माँ है, वो पिताजी हैं और बलात्कारी का समर्थन कर रहे हैं। कम से कम बलात्कारी का विरोध नहीं कर सकते हैं तो कम से कम समर्थन तो ना करें। 25 साल का वो बलात्कारी जिसका शादी तीन साल पहले हो गया था, दो बच्चा हुआ था उसको, एक बच्चा मर गया, एक बच्ची है उसकी, और वो जाके जो है चौदह साल की लड़की के साथ बलात्कार करता है और उसके बावजूद भी ये लोग समर्थन में खड़े होते हैं और यहीं बगल में उसका घर है। जरा सोचिए, कहीं नहीं तो कहीं गलत है। और बलात्कारी का जो है सामाजिक बहिष्कार भी होना चाहिए, तब जाके जो है इस प्रकार की घटनाएं रुकेगी। अगर सामाजिक बहि- बहिष्कार नहीं होगा तो मनोबल बढ़ेगा और मनोबल बढ़ेगा तो बलात्कार करेंगे। कहीं नहीं तो कहीं ये लोग ये लोग आज जो है बलात्कारी का समर्थन कर रहे हैं तो हम ये दावे के साथ कह सकते हैं कि ये जो है यही लोग सिखाए होंगे उसको शायद से। अगर नहीं सिखाए होते तो ये लोग बोलते कि हाँ बलात्कार किया है और उसको जो है फांसी के फंदे पर लटका दिया जाना चाहिए। यह है सच्चाई। एक 25 साल का व्यक्ति ने बलात्कार किया है, पता है आप लोगों को?
हाँ पता है।
अच्छा, उस बलात्कारी को कौन सा सजा दिया जाना चाहिए?
फांसी देना चाहिए उसको।
कौन सा सजा दिया जाना चाहिए?
फांसी।
कौन सा सजा दिया जाना चाहिए चाची, बताइए?
हाँ तो अब जो करना है सो कीजिए। जो करना है नहीं फांसी का उसको पक्का फंदा देना है उसको।
यहाँ के
पच्चीस साल का सजा देना चाहिए उसको। जब उसको एज जाएगा उसके बाद में फांसी से उसको छोड़ा जाएगा।
हाँ। बाकी हमारा ये प्रयास कैसा लगा, बलात्कार की घटनाओं को कैसे रोका जाए, इसके बारे में आप लोग कमेंट करके जरूर बताना। जय हिंद।